नमस्कार दोस्तों वेलकम टू मीटास कुपिंग रेसिपी आज मैं आपके लिए लेके हाई हूं आपके ही किचन से एक ऐसा आइडवेडिक चूरन जो हमारी शरी की बहुत से बिमारियों के लिए एक रामबार इलाज है काली जीरी अजवाई ने मेथी दाना का इस्तिमाल मस मसाले स्वास के लिए बहुत ही फायदेमंद होते हैं क्योंकि यह मसाले पोशक तक्तों से भरपूर होते हैं और अगर इनको साथ में मिलाकर लिया जाए तो हमारी शरी की बहुत से समस्याइट ठीक होने लगती हैं जैसे कि हड़ियों को स्ट्रॉंग बनाना हो पेट के रो दुरुस्त रखता है और सेहत के लिए बहुत ही फायदेमंद है मेठी दाना में खुब सारे विटामेंस और मिनरल्स पाये जाते हैं जो डाइबेटीज बालों के समस्या हार्ट प्रॉब्लम पेट सबमंदी रोड व्यक्शुगर और लिवर की प्रॉब्लम से आपकी सुर प्रॉब्लम सो कलस्ट्रॉल कम करना हो वेट लॉस हो सर्दी जुखाम गटिया मसूनों की सूजन मुहा से इन सभी रोगों में अरजवाएं बहुती फायदेमंद होता है काली जीरी काली जीरी में अनेग प्रकार के स्वास्वर्दग गुर पाये जाते हैं और इसका इस्त अब एक पढ़ाई लेंगे और इसमें हम अपनी तीनों मसालों को डाल लेंगे और इसको धीमी आज पे सूखा भून लेंगे साथ से आठ मिनट में ही हमारे मसाले अच्छे से भून जाएंगे ये देखिए साथ आठ मिनट हुए है और अब मैं इसको ठंडा होने रख रही हूँ हमारा चूरन का मिक्षर एकदम ठंडा हो चुका है अब मैं एक मिक्सर ग्राइंडर लूँगी और इसको हम थोड़ा-थोड़ा करके पीस लेंगे ये देखिए इस तरह से एकदम महीं पिस गया है और अब एक स्टेनर के सहायता से इसको और भी छान लेंगे अच्छे से और ये जो थोड़ा हमारा मसाला बचा है इसको वापस मिक्सर ट्राइलर में डालेंगे और और मसाले को डालेंगे और इस तहरे से हम अपने सारे मसाले को पीस के महीं चूरन बना लेंगे ये देखिए हमारा मैजिकल चूरन तैयार है और अब मैं एक एर टाइप जार या बोतल लूँगी और उसमें इसको भरके रख लेंगे इसको आप लोग निमत रूप से 90 दिन तर प्रयोग कीज़ेगा फिर इसका बहुत ही अच्छा परिणाम देखने को मिलता है पेट की सभी बिमारिया मोटापा इन सब से छुटकारा मिलता है अब मैं आपको बताती हूँ कि इसको लेना कैसे है इसको इस तरह से बस एक चमच रात में गुंगेलने पानी से ले लेंगे तो आपको इसका बहुत अच्छे परिणाम देखने को मिलेंगे अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है और आपको आगे भी मेरी इसी तरह से अच्छी अच्छी रेसिपी देखना पसंद आता है तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब जरूर कीजे